अज हम जानेंगे दो तिन मार्च का मौसम अपडेट बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है बदलते मौसम के बीच में अब गर्मी ने अपना प्रभाव दिखाना सुरू कर दिया है ऐसे में अब ठंड के नाम पर बस रात और सुबह में हलकी ठंड का एहसास हो रहा है दीन में बाहर निकलने पर धूप चुपने लगा है और साम होते होते घर के अंदर भी लोगों को गर्मी का हैसास होने लगा है लोगों ने घरों में पंखा भी चलाना सुरू कर दिया है इसमें हल्की ठेंड और गर्मी की बज़ा से लोग सर्दी और जुकाम से भी परसान होने लगे हैं मीडिया में चल रही ख़वरों की माने तो अस्पतालों में मरीजों के संख्या में बढ़ोतरी हुई है आने वाले दो से तीन दिनों में रात के तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है तो आए अब जान लेते हैं दो मार्च और तीन मार्च का तापमान का पुरवानुमान उत्तरमद बिहार के तहत आने वाले जिलों में पस्टिन चंपारन, सिवान, सारन, पुर्भी चंपारन, गौपाल गजर्ज में दो मार्च का अधिकतम तापमान 26 से 28 डिगरी तक रहने की बात कही गई है वहीं ती मार्च का अधिकतम तापमान जो है 18-30 डिग्री तक रहने की बाँ कही गई है जबकि इनी जिलों का नियुंतम तापमान जो है 14-16 डिग्री तक रहने की बाद कही गई है वहीं अगर हम उत्तर मध्द बिहार के तहट आने व Caoले जिलों की बाद कर लें अगर हम बात 3 मार्च की कलने तो इस दिन का अधिक्तम तापमान जो है 28 से 30 डिग्री तक रहने की बात कही गई है जबकि इनी जिलों का नियुंतम तापमान जो है 14 से 16 डिग्री तक रहने की बात कही गई है उत्तरपूर बिहार के तहट आने वाले जिलों में सुपावल, अर अधिक्तम तापमान जो है 16 से 17 डिग्री तक रहने की बात कही गई है दर्शिन पस्चिन बिहार के तहट आने वाले जिलों में बक्सर, भोजपूर, रोहतास, भवववा, औरंगाबाद, अरवल का 2 मार्च का अधिक्तम तापमान जो है 30 से 32 डिग्री तक रहने की बात कही गई है दच्छिन मद्ध बिहार के तहत आने वाले जिलों में पटना गया नालंदास से पूरा नवादा बेगुसराई लखिसराई जहानाबाद का दो मार्च का धिक्तम तापांच जो है ठाइस से तीस डिग्री तक रहने की बात कही गई है दच्छिन पूर बिहार के तहत आने वाले जिलो में भागल पूर्मा का जमोई मुंगेर खगडिया का दो मार्च का धिक्तम तापांच जो है ठाइस से तीस डिग्री तक रहने की बात कही गई है यह थे बिहार में मौसम से जुड़ी जानकारी बिहार और बिहार से जुड़ी और भी ऐसे इंग खबरम के यह बने रहें बिहार जियोज के साथ मुझे जेजाज़ धन्यवाद